दोस्तों, आज मैं जगजीत जी का गाया हुआ बहुत ही प्रसिद्ध राम भजन hey ram hey ram जग में साँचो तेरा नाम सिखाने जा रहा हूँ, जो कि बिगनर्स के लिए बहुत ही लाभदायक है। जो लोग पियानो या हारमोनियम सीख रहे हैं उनकी इस भजन से बहुत अच्छी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस भी डेवलप होगा, क्योंकि ये भजन बहुत ही आसान भी है और मात्र 3 लाइन का ही ये भजन है, जिससे बिगनर्स तुरंत इसको बजाना सीख जाएंगे और उनको बहुत अच्छा भी लगेगा और काफ़ी खुशी भी होगी। तो चलिए सीख लेते हैं इस प्यारे से भजन को। नमस्कार, मैं हूं संजय और आप देख रहे हैं sikho saral. तो ये भजन हमारा वैसे तो मिडिल ऑक्टेव पर ही प्ले होगा, इसको हम मिडिल ऑक्टेव पर ही सीखने वाले हैं, मगर इसमें दो नोट जो हैं जी शार्प और ए शार्प, ये हमारे लोअर ऑक्टेव के भी इस्तेमाल होंगे, ठीक है। और जो लोग इस भजन को हारमोनियम पर सीख रहे हैं तो उनको भी मैं समझा दूं, ये हमारी पहली काली है, इसके हिसाब से आप समझिएगा। ये हमारी पहली काली यानी कि सा, ठीक, ये सा है तो सा री गा मा पा धा नी सा, ठीक। इन्हीं स्वरों के हिसाब से हम इस भजन को सीखेंगे, इन्हीं स्वरों के अकॉर्डिंग हम सारे स्वर लगाएंगे, ठीक। तो भजन की जो पहली पंक्ति है वो है hey ram hey राम, ठीक है। स्लो देखिए, हे रा म, राम के लिए सी शार्प और डी शार्प। इसके बाद फिर से हे राम, मगर इस बार शुरू होगा एफ से, हे ए, हे के लिए दो नोट हैं, एफ डी शार्प, हे ए। इसके बाद राम, रा अ म। अब इस पंक्ति को सिंगल फिंगर से भी देख लीजिए, ठीक है। अब इसके बाद जो दूसरी पंक्ति है वो है जग में साँचो तेरो नाम, ठीक। स्लो देखिए, कहां से शुरू करेंगे, जी शार्प, मिडिल ऑक्टेव के जी शार्प से, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब हम शुरू करने जा रहे हैं मिडिल ऑक्टेव के जी शार्प से, ठीक है। ज ग, फिर मैं, इसके बाद सांचो, सा चो, तेरो, ते रो, अब नाम, ना म, ठीक है। सिंगल फिंगर से देखिए। और जैसी ही पंक्ति खत्म होती है इसके बाद फिर से वही शुरू वाली पंक्ति, hey ram hey राम, ठीक। तो ये तो था भजन का मुखड़ा जो कि आप सीख चुके हैं, ठीक है। अब इसके बाद क्या है, अब अंतरा है। अंतरे की जो पंक्ति है पहली वो है तू ही माता तू ही पिता है। पहले मैं आपको प्ले करके दिखा रहा हूं, ठीक, इसको स्लो देखिए। तू ही मा ता आ, माता के लिए तीन नोट डी शार्प, एफ और सी शार्प। इसके बाद तू ही पिता है, तू ही पी ता है। ठीक है, पिता के लिए, पिता है के लिए सी शार्प और ए शार्प में पिता आ गया और हे में आ गया जी शार्प, पी ता है। ठीक है, ए शार्प और G sharp lower octave. Single finger से देखिए, तू ही माता तू ही पिता है। ठीक, अब इस लाइन के बाद कोरस की भी यही लाइन आती है। कोरस की लाइन के बाद फिर से जगजीत जी की लाइन आती है, फिर से यही लाइन वो गाते हैं, मगर इस बार थोड़ा सा अंतर हो जाएगा। देखिए अंतर क्या है, अंतर जो है वो सिर्फ स्टार्टिंग में है, यानी कि तू में, तू ही माता तू ही पिता का जो स्टार्टिंग का तू है, बस यहीं पर अंतर है। पहली बार जब हमने प्ले करी थी ये लाइन तो हमने तू कैसे प्ले किया था, एफ नोट से, तू, ठीक है, तू, ठीक है। इस बार हम क्या कर रहे हैं, इस बार हम जी शार्प और एफ दोनों नोट से तू को प्ले करेंगे। कैसे, इस तरीके से, तू, इस तरीके से। ठीक है, तो कहने का मतलब है जब इस लाइन को आप दोबारा प्ले करेंगे तो सिर्फ तू में अंतर है, बाकी सब वैसे ही प्ले करनी है। ठीक, अब इसके बाद जो अगली पंक्ति है वो है तू ही तो है राधा का श्याम। तो ये वही पंक्ति है जो हमने शुरू में सीखी थी, जग में साँचो तेरो नाम, वही सेम टू सेम आपको यहाँ पर प्ले कर देनी है, यानी वो रिपीट कर देंगे तो आपका ऑटोमेटिक यहाँ पर प्ले हो जाएगा, तू ही तो है राधा का श्याम। ठीक है, देखिए, तू ही तो है राधा का श्याम। ठीक है, और फिर तुरंत इसके बाद, ठीक, तो देखा आपने कितना इजी था, कितना आसान था इस भजन को प्ले करना। पहली पंक्ति हमने सीखी hey ram hey ram, दूसरी सीखी जग में साँचो तेरो नाम, उसके बाद तीसरी पंक्ति तू ही माता तू ही पिता है। बस इन तीन पंक्ति में पूरा भजन हो गया। चौथी पंक्ति जो थी तू ही तो है राधा का श्याम, ये बिल्कुल वैसे ही थी, जग में साँचो तेरो नाम। ठीक है, तो मात्र हमने तीन ही लाइन हमने इसमें सीखी और इसके बाद जितनी भी पंक्तियां आएंगी वो सारी की सारी आपको ऐसे ही प्ले करती जानी है, कुछ भी अंतर नहीं है। दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं या जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट कर लीजिए, और साथ ही साथ सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है, जो घंटी वाला निशान होता है, उसको दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए।
और अगर sikho saral पर आप और भी सुपरहिट सॉन्ग पियानो और हारमोनियम पर प्ले करना सीखना चाहते हैं तो लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे मिल जाएगा। तो मिलते हैं आपकी अगली फरमाइश के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।